आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
Hello friend, welcome to Doubtnut. आज प्रश्न है, अवकल समीकरण की कोटि व घात लिखिए। यहाँ पे जो समीकरण दिया गया, d की घात तीन y बटा डी एक्स की घात तीन प्लस एक्स डी की घात दो वाई बटा में डी एक्स की घात दो प्लस दो वाई कोष्ठ में क्या है, dy बटा डी एक्स का पूर्ण घात तीन प्लस एक्स बराबर शून्य। तो आइए हम इसको हल करते हैं। देखिए पहले हम इसको नोट करेंगे। तो यहाँ पे क्या है, d की घात तीन वाई और बटा में क्या है, डी एक्स की घात तीन, ठीक, और प्लस एक्स डी की घात दो वाई और बटा में क्या हो जाएगा, डी एक्स की घात दो प्लस दो वाई और कोष्ठ में क्या है, dy बटा में डी एक्स का घात कितना है, तीन और प्लस में एक्स बराबर शून्य। इसको समीकरण एक बना ले। अब हमें क्या करना है, इसकी कोटि और घात ज्ञात करना है। तो पहले कोटि क्या होती है उसको समझ लें। यहाँ पे कोटि, ठीक, कोटि बेसिकली होती है उच्चतम अवकलज, उच्चतम अवकलज, उच्चतम अवकलज की जो कोटि होती है वही हमारा क्या होती है, कोटि होती है। तो इसमें उच्चतम अवकलज क्या है, देखिए उच्चतम अवकलज के मतलब कि जिस पद के हमें सबसे ज्यादा बार अवकलन किया गया हो, तो हमें y को x के सापेक्ष अवकलन किया गया है, तो सबसे ज्यादा बार अवकलन कितना बार किया गया है, तीन बार किया गया है। तो इसको लिख लेंगे d की घात तीन y और बटा में dx की घात तीन, ठीक। तो सबसे ज्यादा बार अवकलज तो यही हुआ है, तो इसकी कोटि कितनी हो जाएगी, कोटि, कोटि यानी कितने बार अवकलन किया गया है, तीन बार, तो इसकी कोटि तीन आ जाएगी, ठीक। अब घात हमें ज्ञात करना है, तो घात क्या होता है, देखिए उच्चतम जो अवकलज होती है, उच्चतम अवकलज की जो कोटि होती है, अवकलज, अवकलज की कोटि के घात, के घात, ठीक, उच्चतम अवकलज की कोटि के घात को हम क्या कहते हैं, घात कहते हैं। तो घात कितना आ जाएगा, घात देखें तो यहाँ पे क्या है, d की घात तीन y बटा में डी एक्स की घात तीन, और इस पे घात देखें तो इस समीकरण में देख लीजिए कितना एक है, ठीक। यहाँ पे क्या है, इसकी घात एक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे एक हो जाएगा, तो यहाँ से हमें घात क्या मिल जाएगा, घात हमें मिल जाएगा एक, ठीक। तो कोटि कितनी थी, कोटि था तीन और घात कितना हो गया एक। ये हो जाएगा इस प्रश्न का अभिष्ट हल। अगर एक चीज देखें हम क्या करें, यहाँ पे एक आसान तरीका से हल करना चाहें तो एक जनरल समीकरण डी एन वाई बटा डी एक्स एन पे घात कितना ए, इससे हम तुलना कर दें तो उच्चतम अवकलज तो यही है, तो उच्चतम अवकलज है तो यहाँ पे एन क्या है हमारा, एन कोटि को प्रदर्शित करता है, तो कोटि कितना आ जाएगा, कोटि तीन आ जाएगा, और ए क्या है, ये हमें घात को प्रदर्शित करता है, तो घात कितना आ जाएगा, घात आ जाएगा एक। इस प्रकार भी हल करके हम बता सकते हैं। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।